नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। संपूर्ण राष्ट्र को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। आज 23 अक्टूबर 2022 का दिन है और कल 24 अक्टूबर है। कल दीपावली है। 25 अक्टूबर को ग्रस्तास्त खंडग्रास सूर्य होने, ग्रहण होने की वजह से दीपावली का पावन पर्व 24 अक्टूबर 2022 को मनाया जाएगा। और आज 23 अक्टूबर है तो आज धनत्रयोदशी है और रूप चतुर्दशी का त्योहार आज मनाया जाएगा। शुभम करो तुम कल्याण आरोग्य धन संपदा शत्रु बुद्धि विनाश दीप ज्योति नमस्ते। या देवी सर्वभूतेषु लक्ष्मी रूपेण संस्था नमस्तस्यै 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 नमः। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, आप सभी को धन त्रयोदशी और रूप चतुर्दशी की मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आपके जीवन में खुशी के दीप जले, माँ लक्ष्मी के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना, शनिदेव से मेरी आराधना, शनिदेव के चरणों में मेरी आराधना। मित्रों, साथियों, धन त्रयोदशी 23 अक्टूबर 2022 का दिन, क्या खरीदे, कब खरीदे, किस समय खरीदे, कौन राशि वाला क्या सामान खरीदे, 12 के 12 राशि के लोग कब क्या और कैसे खरीदे, जिससे कि माँ लक्ष्मी प्रसन्न हो और घर में सुख शांति हो और व्यापार में वृद्धि हो। क्योंकि हमारे शास्त्रों में ऐसा लिखा है कि धन त्रयोदशी के दिन कुछ न कुछ कुछ न कुछ जरूर खरीदना चाहिए। पुनः याद दिला रहा हूं, 23 अक्टूबर 2022 धन त्रयोदशी का दिन है, धनतेरस कहते हैं। त्रयोदशी का जो प्रारंभ है वो 22 अक्टूबर को हो रहा है और समापन है वो 23 अक्टूबर को होगा। त्रयोदशी तिथि 23 अक्टूबर को शाम छह बजकर तीन मिनट तक रहेगी। धनत्रयोदशी का पूजन 23 अक्टूबर 2022 के दिन रविवार शाम पांच बजकर तैतालीस मिनट लेकर शाम सात बजकर बीस मिनट के बीच में रहेगा, तो बहुत शुभ रहेगा। क्योंकि धनतेरस के दिन कुछ न कुछ दिवाली की खरीदारी करते हैं और शुभ मुहूर्त में खरीदारी करते हैं। उत्तरा फाल्गुनी नक्षत्र है साथियों, हस्त नक्षत्र का मिलन भी है। तो जो संपूर्ण गणना है मैंने, मैं देखिए साथियों, मैं हमेशा अनुभव पे विश्वास करता हूं। शास्त्रों ने जो लिखा है और ऋषियों ने जो बताया और मेरा जो अनुभव है वो मैं आपके सामने रखता हूं। घुमा फिरा मुझे आता नहीं, आप अच्छी तरह जानते हैं। मैं अपनी बात रखता हूं क्योंकि उस दिन सबसे उत्तम मुहूर्त जो खरीदने का है वो प्रातः ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट लेकर दोपहर बारह बजकर अट्ठाईस मिनट का जो समय है वो शुभ मुहूर्त है, सबसे ज्यादा अति उत्तम मुहूर्त है। इस समय आप खरीद भी सकते हैं और अपनी प्रॉपर्टी को बेच भी सकते हैं और नई प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। इसके अनुसार शुभ के चौकड़ियां भी है। तो पूरे दिन किन किन मुहूर्त में कब कब हम खरीदे, ये मैं बताऊंगा क्यों धनत्रयोदशी सर्वार्थ सिद्धि योग, अमृत सिद्धि योग और इंद्र योग भी है। उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र हस्त नक्षत्र का मिलन भी है। तो मैंने आपको बताया ना कि जो अभिजीत मुहूर्त है, जो मैंने बताया था ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट से बारह बजकर अट्ठाईस मिनट का सबसे उत्तम मुहूर्त है। लेकिन इसके अलावा यदि दुकानें खुल जाती है उस दिन सुबह प्रातः छह बजकर सत्ताईस मिनट से लेकर सुबह सात बजकर बावन मिनट तक अमृत का चौगड़ रहेगा। इस दौरान खरीदारी उत्तम रहेगी यदि दुकानें कोई खुली हो। उसके बाद का जो सबसे उत्तम मुहूर्त है वह है शुभ का चौगड़िया, सुबह नौ बजकर सोलह मिनट से लेकर दस बजकर इकतालीस मिनट के बीच में भी खरीदना शुभ माना जाएगा। शुभ के चौगड़िए के बाद में प्रातः पुनः ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर बारह बजकर अट्ठाईस मिनट के बीच में अभिजीत मुहूर्त रहेगा, खरीदारी आप कर सकते हैं। दोपहर दो बजकर चौवन मिनट से लेकर शाम चार बजकर अट्ठारह मिनट तक लाभ का चौगड़िया रहेगा, इस दौरान भी आप खरीदी कर सकते हैं। और शाम चार बजकर अट्ठारह मिनट से लेकर शाम पांच बजकर तैंतालीस मिनट के बीच में अमृत का चौगड़िया रहेगा, इस समय भी आप खरीदारी कर सकते हैं। इस दौरान खरीदारी करना उत्तम रहेगा। और ऐसा भी कहा जाता है कि वृषभ लग्न में भी खरीदारी ठीक रहती है। तो वृषभ लग्न है शाम छह बजकर तिरपन मिनट से लेकर रात्रि आठ बजकर अड़तालीस मिनट। लेकिन सबसे उत्तम मुहूर्त दोपहर यानी दिन में, दोपहर तो नहीं होगी, दिन में ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर बारह बजकर अट्ठाईस मिनट का जो अभिजीत मुहूर्त है वो सबसे उत्तम मुहूर्त। चाहे बर्तन हो, चाहे चांदी हो, चाहे आभूषण हो, चाहे मूर्ति हो, कुछ भी आप दीपावली की खरीदारी खरीदना करना चाहते हैं तो आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। अब बहुत से मित्र कहते हैं daati maharaj हम अपनी राशि के हिसाब से खरीदारी कब करें और क्या खरीदें, कब खरीदे और क्या खरीदे। तो मैं मेष राशि की बात करूं। देखो मेष राशि वालों, जिस तरह के इस बार ग्रह योगा योग है और आप चाहते हैं कि मां लक्ष्मी प्रसन्न हो, तो मिट्टी के गणेश लक्ष्मी जरूर खरीदना, बहुत शुभ रहेगा। तांबे की बनी हुई वस्तुएं जरूर खरीदना। भूमि भवन, कृषि भूमि, फार्म हाउस, इलेक्ट्रॉनिक्स के उपकरणों में, उपकरणों में पूंजी निवेश करना शुभ रहेगा। मेष राशि वालों के लिए ये धनत्रयोदशी का दिन है। अब आप कब करें तो आपके लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है वो है प्रातः नौ बजकर सोलह मिनट से लेकर सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट, ये समय है जिसमें आप खरीदारी करें। कुछ न कुछ तांबे की वस्तु जरूर खरीदें। तांबे के गणपति, तांबे के माँ लक्ष्मी जी, तांबे का श्रीयंत्र भी खरीद सकते हैं और उस दिन जरूर करें। और कुछ नहीं खरीद सकते तो तांबे के सिक्के खरीदिएगा, पूजा में रखिएगा, बड़ा लाभ मिलेगा। नमन बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि वालों के लिए धनत्रयोदशी के दिन चांदी की कोई भी वस्तु, छोटी मोटी वस्तु भी खरीद कर घर लाना बड़ा शुभ रहेगा। घर में जो लटकाने वाली वस्तुएं होती है ना, वो भी उस दिन खरीदना बड़ा शुभ रहेगा। कॉस्मेटिक सामान, घर की साज सामान का सामान, चांदी से बनी पूजन सामग्री, भवन के साथ साथ इलेक्ट्रॉनिक आइटम की खरीदारी भी आप भूमि भवन भी खरीद सकते हैं। और आपके खरीदने का जो उत्तम समय है वो है दोपहर दो बजकर चौवन मिनट से लेकर शाम चार बजकर अट्ठारह मिनट के बीच में। उस समय लाभ का चौगड़िया रहेगा। नवनन बात करते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए चांदी की वस्तुएं घर में खरीदना बड़ा शुभ माना। आप वाहन खरीद सकते हैं इस दिन, मिथुन राशि वाले चांदी का कोई ना कोई चांदी का सिक्का खरीदीजिए, चांदी के गणेश जी खरीदीजिए, चांदी की माँ लक्ष्मी खरीद, चांदी का दीपक खरीदीजिए, चांदी का शंख खरीदीजिए, चांदी चढ़ा हुआ शंख भी मिलता है, बड़ा शुभ माना गया है। और आपका खरीदने का टाइम है प्रातः ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर अट्ठाईस मिनट का जो टाइम है वो आपके लिए बड़ा उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए पीतल और तांबे की वस्तुएं, सोने का पानी चढ़ी हुई वस्तुएं जैसे मूर्तियां होगी, खील पतासे हो गए, खरीदना बड़ा उत्तम रहेगा। इस बार कर्क राशि वाले तांबे का श्रीयंत्र अवश्य खरीदे और ठोस तांबे का श्रीयंत्र मिल जाता छोटा सा, उसे आप जरूर खरीदें। कर्क राशि वालों कोई प्रॉपर्टी आप खरीदना चाहते हैं, कोई मकान आपका खरीदना चाहते हैं, तो इस दिन पूंजी निवेश करना आपके लिए लाभकारी रहेगा। और आपका समय है दोपहर दो बजकर चौवन मिनट से लेकर शाम चार बजकर अट्ठारह मिनट का समय आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा ये खरीदारी का। नमूना बात करते हैं सिंह राशि। सिंह राशि वालों धनत्रयोदशी का दिन है, माँ लक्ष्मी के छत्र मुकुट, माई का श्रृंगार, गणेश जी का श्रृंगार, ये खरीदना उत्तम रहेगा धनत्रयोदशी के दिन, बहुत शुभ रहेगा। यदि आप इस दिन दक्षिणावर्ती शंख खरीदे या मोती की माला खरीदे या स्फटिक का श्रीयंत्र खरीदे, बड़ा शुभ रहेगा। चांदी का दीपक आप खरीद सकते हैं, चांदी की कोई मूर्ति खरीद सकते हैं, गणपति और गणेश भी खरीद सकते हैं, ये आपके सामर्थ्य पर निर्भर करता है। आपके लिए जो उत्तम समय है प्रातः नौ बजकर सोलह मिनट से लेकर प्रातः दस बजकर इकतालीस मिनट का समय बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं कन्या राशि। कन्या राशि वालों के लिए धनत्रयोदशी के दिन जो सबसे उत्तम मुहूर्त है वो दोपहर दो बजकर चौवन मिनट से लेकर शाम चार बजकर अट्ठारह मिनट का है। स्वर्ण आभूषण, आर्टिफिशियल फूलों की लड़ी, ताम्रपत्र, गणेश जी, माँ लक्ष्मी जी, कुबेर यंत्र, घर के लिए बंधनवार। लेकिन कन्या राशि वालों आप पैसा है, सामर्थ्य है, चांदी के जरूर खरीदे, लेकिन उस दिन आप मिट्टी के बने हुए गणेश और लक्ष्मी जरूर खरीद के लाना और उनका पूजन करना दीपावली के दिन। पुनः याद दिला रहा हूं, दोपहर दो बजकर चौवन मिनट से लेकर शाम चार बजकर अट्ठारह मिनट का समय आपके लिए बड़ा शुभ है। अब बात करूंगा तुला राशि। तुला राशि वालों के लिए धनत्रयोदशी के दिन बड़ा सुंदर शुभ मुहूर्त है। प्रॉपर्टी और भवन और वाहन में पूंजी निवेश तुला राशि वालों के लिए शुभ रहेगा। इलेक्ट्रॉनिक कोई भी सामान खरीदना चाहते हैं बड़ा शुभ रहेगा। चांदी की सिक्के खरीदना बड़ा शुभ रहेगा। चांदी के आभूषण खरीदना बड़ा शुभ रहेगा। गणेश और लक्ष्मी जी की जो मूर्ति वो चांदी की खरीदेंगे तो बड़ा शुभ रहेगा, लेकिन मिट्टी की जरूर साथ में खरीदीजिएगा, बड़ा शुभ माना जाता है। फ्रूट जूस उस दिन लिक्विड में फ्रूट जूस खरीदना भी बड़ा शुभ रहेगा। आधुनिक साज समाज सजा का सामान भी खरीदना बड़ा शुभ रहेगा, लेकिन चांदी का एक सिक्का, सामर्थ्य एक सिक्का तो जरूर खरीदें, आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। टाइम आपका है प्रातः ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट लेकर बारह बजकर अट्ठाईस मिनट का, ये बहुत सुंदर समय है आपके खरीदारी का। vrishchik rashi वालों के लिए धनत्रयोदशी का दिन बड़ा शुभ रहेगा। भूखंड और कृषि भूमि और वाहन के लिए पूंजी निवेश खरीदने और बेचने का सबसे उत्तम समय है vrishchik rashi वालों के लिए प्रातः ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर बारह बजकर अट्ठाईस मिनट, ये अद्भुत समय है।
और दीपावली का पर्व आ रहा है, धनत्रयोदशी दिन पीतल की और तांबे की मूर्ति खरीदना बड़ा शुभ रहेगा। पीतल के गणेश जी, पीतल की माँ लक्ष्मी की, और पीतल के श्री यंत्र, पीतल का कुबेर यंत्र, धन यंत्र, अष्टलक्ष्मी यंत्र। लेकिन ध्यान रखिएगा, मूर्ति इससे बड़ी नहीं होनी चाहिए, अंगुष्ठ प्रमाण ही मूर्ति होनी चाहिए घर में। खील और पतासे भी धनतेरस दिन खरीदना आपके लिए शुभ रहेगा। आपका जो खरीदारी का समय सुबह ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट लेकर बारह बजकर अट्ठाईस मिनट का समय बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं धनुराशि। धन राशि वालों के लिए धनत्रयोदशी के दिन स्वर्ण निर्मित कोई भी आभूषण आप खरीद सकते हैं, कृषि भूमि खरीद सकते हैं, लकड़ी का फर्नीचर और वाहन खरीदना भी आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। तांबे की वस्तुएं, सोने की पानी चढ़ी हुई वस्तुएं या मूर्ति और खील पतासे भी उस दिन खरीदना बड़ा शुभ रहेगा। एक बात कहना चाहता हूं, तांबे का सुमेरु पृष्ठ श्री यंत्र, या आप धनवान हैं और आपके पास पैसा है तो स्वर्ण निर्मित सुमेरु पृष्ठ श्री यंत्र खरीदना अति उत्तम रहेगा। आपके कारोबार में दिनों दिन रात चौगुनी बढ़ोतरी होगी, अद्भुत है। इस श्री यंत्र को आप पूजा में दीपावली के दिन रखिएगा। आपके लिए खरीदने का उत्तम समय प्रातः नौ बजकर सोलह मिनट से लेकर प्रातः दस बजकर इकतालीस मिनट का शुभ माना गया है। मकर राशि, मकर राशि वालों के लिए शनिदेव स्वराशि शनिदेव अपनी राशि में संचरण कर रहे हैं, तो इस दिन मिट्टी के बने हुए गणेश जी जरूर खरीदे, घर में बदनवार जरूर खरीदे, आर्टिफिशियल फूलों की लड़ी जरूर खरीदे। यदि कोई पुरानी इमारत खरीदना चाहते हैं, कोई पुरानी इमारत घर बना हुआ है वो खरीदने के लिए पूंजी निवेश करना चाहते हैं तो धनत्रयोदशी का दिन आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। हैंडीक्राफ्ट की चीजें खरीद सकते हैं, अवश्य भूखंड खरीद सकते हैं, वाहन खरीद सकते हैं, लेकिन मकर राशि वालों मिट्टी के बने हुए गणेश और लक्ष्मण जी जरूर खरीदें। समय आपका प्रातः ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर अट्ठाईस मिनट का अद्भुत माना गया है। नमन और बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए धनत्रयोदशी के पावन पर्व पर बहुत सुंदर ग्रह योगा योग है। घर में जो लटकाने वाली, जो साज सज्जा की लटकाने वाली वस्तु है उस दिन जरूर खरीदे। चांदी की कोई न कोई वस्तु, जो गिलास खरीद ले, चांदी की कोई मूर्ति खरीद ले, गणेश जी खरीद ले, माँ लक्ष्मी जी खरीद ले, बहुत उत्तम रहेगा। लेकिन आप धनाढ्य व्यक्ति हैं, कल कारखाने के लिए मशीन खरीदना चाहते हैं, उसके लिए जमीन खरीदना चाहते हैं, अपना वाहन खरीदना चाहते हैं, कोई घर खरीदना चाहते हैं या कोई पुरानी एंटीक खरीदना, कहेंगे लोग लोहे से बनी वाली पुरानी एंटीक आप जरूर धनत्रयोदशी के दिन खरीदे, आपके लिए बड़ा उत्तम रहेगा। लेकिन मिट्टी के बने हुए गणेश जी और लक्ष्मी जी जरूर कीजिए। और इस बार, इस बार अपनी पूजा स्थान में संपूर्ण श्री यंत्र, अष्ट लक्ष्मी यंत्र और शनि यंत्र पूजा में जरूर रखना, आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। न बना रहे।
आपके लिए उत्तम समय प्रातः नौ बजकर सोलह मिनट से लेकर प्रातः दस बजकर इकतालीस मिनट का रहेगा। नंबर बात करते हैं मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए अद्भुत दिन है धनत्रयोदशी का। आप लकड़ी का फर्नीचर खरीद सकते हैं, आप वाहन खरीद सकते हैं, आप प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, चांदी की कोई वस्तुएं खरीद सकते हैं। ईश्वर के लिए जो जिस जिस इष्ट की आप पूजा करते हैं, परमात्मा की जिसकी आप पूजा करते हैं, उनके लिए छत्र और मुकुट भी खरीद, भगवान के श्रृंगार के लिए वस्त्र खरीद सकते हैं। एक्वेरियम जो मछली का घर कहते हैं वो आप खरीद सकते हैं, पुखराज खरीद सकते हैं। आपके लिए उत्तम। आप खरीदने का जो समय है वो दोपहर दो बजकर चौवन मिनट से लेकर शाम चार बजकर अट्ठारह मिनट। बारह के बारह राशि के लोग किन वस्तुओं को खरीदे धनत्रयोदशी के दिन, मैंने बताया कि ये चीजें खरीदे। साथ में मैंने बताया कि बारह के बारह राशि के लोग कब खरीदे, लेकिन पुनः याद दिला रहा हूं कि आपको इन समय में कहीं भी समय सूट नहीं कर रहा हो तब आप दोपहर ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर अट्ठाईस मिनट के बीच में अवश्य कर दे। पैसा देने का टाइम रहेगा ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर बारह बजकर अट्ठाईस मिनट। न मनाए। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि सन्निधान गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं। ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों।
मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है, मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए, और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम।